नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रदीप चौहान और आप देख रहे हैं khabarhaat। बात समझनी है तो पूरी सुननी होगी और उसके लिए आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों, एक उदाहरण देना चाहता हूं आपको वक्त बदलने का, लेकिन उसके लिए मैं आपको थोड़ा पीछे ले जाता हूं, ज़्यादा पीछे नहीं, 6-8 महीने पहले जब चुनाव हो रहे थे मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़ और तेलंगाना के। उस वक्त तेलंगाना को अगर आप छोड़ दें, तेलंगाना दक्षिण का राज्य था, बाकी जो हिंदी पट्टी के 3 राज्य थे वहां पर जब कांग्रेस की तरफ से एक सूची जाती है स्टार प्रचारकों की, तो उम्मीदवार से पूछा जाता है कि आप किस किस को अपने इलाके में बुलाना चाहते हैं प्रचार के लिए। तो उसमें जो टॉप के स्टार प्रचारक थे 3-4, उसमें सबसे लोएस्ट नंबर जो लोगों का डिमांड थी वो थे राहुल गांधी। ज्यादातर कांग्रेस के उम्मीदवार प्रियंका गांधी को चाहते थे, उसके बाद स्थानीय नेता जैसे सचिन पायलट, अशोक गहलोत, कमलनाथ या भूपेश बघेल, इस तरह के नेताओं को। राहुल गांधी को चौथे या पांचवें नंबर पे लगते थे लोग कि अगर कोई नहीं तो फिर उनको आने दीजिए। हाँ, तेलंगाना में राहुल गांधी को बुलाया जाता, राहुल गांधी पसंदीदा थे वहां पर, दक्षिण भारत में रहा है उनका, लेकिन हिंदी पट्टी में नहीं। उसकी वजह यह होती थी कि जो कांग्रेस के उम्मीदवार है वो कहते थे कि राहुल गांधी दरअसल मुद्दों से भटक जाते हैं, कुछ ऐसे मुद्दे ले आते हैं, राष्ट्रीय मुद्दे ले आते हैं बीच में, जिसका हमें नुकसान होता है, जबकि विधानसभा चुनाव स्थानीय मुद्दों पर लड़े जाते हैं। और राहुल गांधी आते हैं, वो अडानी, अंबानी, क्रोनी कैपिटलिज्म, इस पे राष्ट्रीय मुद्दों पर बात करते हैं, उससे हमारा चुनाव बिगड़ जाता है। और ये काफी हद तक सही भी था अगर विधानसभा चुनाव के नजरिए से देखें तो। ये वो वक्त था। और उधर BJP में जब स्टार प्रचारकों की सूची जाती थी तो अगर 100 उम्मीदवार है तो 100 उम्मीदवार 1, 2, 3 प्रेफरेंस modi ही होते थे। सब पहले 3 नंबर पे modi रखते थे और चौथे नंबर पे फिर योगी आदित्यनाथ और पांचवें नंबर पे अमित शाह, फिर जेपी नड्डा। ये उनका रहता है, उम्मीदवारों का रहता था। तो इतना डिफरेंस था दोनों पार्टियों में। लेकिन आज वक्त देखो कैसे करवट बदलता है। मैं आपको ये कहानी इसलिए सुना रहा हूं कि वक्त कैसे बदलता है, इसका ये एग्जाम्पल है, बहुत बढ़िया एग्जाम्पल है। आज वक्त ऐसा है कि अभी 2 महीने, 2.5 महीने हैं, 3 महीने भी हो सकते हैं, जो 3 विधानसभा चुनाव होने हैं, महाराष्ट्र, हरियाणा और झारखंड में। वहां पर अभी वक्त है, लेकिन उसके बावजूद BJP का हर उम्मीदवार चाहता है, जो भी चुनाव लड़ने का इच्छुक है, कि modi चुनाव में ना आए। और दूसरी तरफ कांग्रेस का हर उम्मीदवार चाहता है कि राहुल गांधी उनके इलाके में आके प्रचार करें।
ये सिर्फ एक लोकसभा चुनाव ने पूरा सिनारियो बदल दिया है। अब राहुल गांधी को क्यों चाहते हैं कांग्रेस वाले, पहले छोटी सी बात इस पे करता हूं मैं। राहुल गांधी को लोग इसलिए चाह रहे हैं कि राहुल गांधी ने अपना पूरा राजनीति का स्टाइल बदल दिया, ये आपने देखा। अब राहुल गांधी वही अपने गिने चुने 3-4 मुद्दों को लेकर बात नहीं करते, वो उनकी टीम और वो खुद पहले ग्राउंड में जाके पूरी रिसर्च करते हैं, पूरा एक खाका तैयार करते हैं कि जिस इलाके में वो जा रहे हैं उस इलाके की समस्याएं क्या है। राहुल गांधी पहले उन समस्याओं पर बात करते हैं, उनका समाधान सुझाते हैं, फिर राष्ट्रीय मुद्दों पर बात करते हैं। इसका इम्पैक्ट होता है। लोकसभा चुनाव में राहुल गांधी ने ये स्ट्रेटेजी अपनाई, इसलिए लोकसभा चुनाव जो BJP को जो ज्यादा डेंट लगा इस चीज से लगा कि विपक्ष ने पूरा स्थानीय मुद्दों पर लड़ा और स्थानीय मुद्दों पर लड़ने के लिए स्थानीय मुद्दों का पता होना जरूरी होता है। राहुल गांधी ने वो किया, इसीलिए उत्तर प्रदेश में अखिलेश यादव और राहुल गांधी की जोड़ी बड़ी कामयाब हुई। स्थानीय मुद्दे उन्होंने उठाए, इसलिए कांग्रेस के उम्मीदवार आज की डेट में चाहते हैं कि राहुल गांधी उनके यहाँ जरूर आए। और राहुल गांधी का एक अब जो एक पॉपुलैरिटी चार्ट है वो भी बढ़ गया है। कल ही आपने देखा एक ललन टॉप उस पर एक BJP के एक्स सीएम के एक एडवाइजर खुल के बोल रहे हैं कि जो युवा है, जो जेनजी जिनको बोलते हैं, 18 से 25 साल के बीच में, उस एज ग्रुप में राहुल गांधी की पॉपुलैरिटी बहुत बढ़ गई है और मोदी जी की पॉपुलैरिटी बहुत घट गई है। और इस देश में आज सरकार किसकी बनेगी किसकी नहीं, ये तय युवा ही करता है, इसलिए राहुल गांधी पहली पसंद हो रहे हैं। लेकिन दूसरी तरफ इसका बिल्कुल उल्टा हो गया है। 6 महीने के अंदर चीजें कैसे बदल गई कि BJP के लोग अब, क्योंकि देखिए वहां कहने की हिम्मत नहीं है किसी की, खुल के कह दे, क्योंकि जो खुल के कहेगा वो जाएगा, इसलिए वो अब आवाजें उठने लगी हैं कि मोदी जी को राष्ट्रीय राजनीति में ही ध्यान देना चाहिए, ये जो विधानसभा चुनाव हैं इनमें मोदी जी को नहीं जाना चाहिए। बहाना ये दिया जा रहा है कि मोदी जी का स्टेचर बहुत बड़ा है, विधानसभा चुनाव में हार होती है तो अच्छा नहीं लगता है, लेकिन असल हकीकत यह है कि लोग स्थानीय इकाइयां नहीं चाहती कि मोदी जी चुनाव प्रचार के लिए आए। उसकी वजह है, उसकी सबसे बड़ी वजह तो वही है जो राहुल गांधी के साथ थी। BJP का हर नेता को लगता है कि जिस तरह से अभी लोकसभा चुनाव में प्रधानमंत्री ने जो मुद्दे उठाए, प्रधानमंत्री विधानसभा चुनाव में आएंगे तो वही राष्ट्रीय मुद्दे उठाएंगे। अगर इस देश की जनता लोकसभा चुनाव का मैंडेट स्थानीय मुद्दों पर दे सकती है तो विधानसभा का चुनाव तो होता ही स्थानीय मुद्दों पर है और प्रधानमंत्री स्थानीय मुद्दों से दूर दूर तक कहीं कनेक्ट नहीं करते। इसलिए BJP को लगता है कि प्रधानमंत्री राष्ट्रीय मुद्दे उठाएंगे और BJP का पूरा कैंपेन बिगड़ जाएगा, पूरा कैंपेन डीरेल हो जाएगा, इसलिए वो नहीं चाहते कि मोदी जी आए।
दूसरा कारण है कि उन्हें ये लगता है कि अगर मोदी जी आएंगे तो फिर विपक्ष एक बार वही संविधान खतरे में है, आरक्षण, ये सब मुद्दे उठाएगा। और अगर ये सब मुद्दे उठाएगा फिर BJP चाहे जितना मर्जी लोकलाइज करने की कोशिश करे, फिर ये मुद्दे मोदी जी के खिलाफ, BJP के खिलाफ काम करेंगे ही करेंगे। क्योंकि कांग्रेस का नेता चाहे राहुल गांधी है चाहे स्थानीय नेता है, वो स्थानीय मुद्दों के साथ साथ इस बात का जिक्र भी जरूर करेगा कि ये देखिए संविधान के लेकर इनकी मंशा क्या है। तो एक दूसरा डर ये है। तीसरा डर जो BJP के वो है कि वो ये है कि मोदी जी आएंगे तो आदत से मजबूर वोट अपने ही नाम पे मांगेंगे। वो कहेंगे, जैसे हर विधानसभा चुनाव में कहते हैं कि आप उम्मीदवार को मत देखिए, मैं आपका बेटा मोदी हूं, मुझे वोट दीजिए और कमल का निशान देखिए, ये कहते हैं। और अब भी मोदी यही कहेंगे क्योंकि ये उनका ट्रेडमार्क बन चुका है, उससे वो हट भी नहीं सकते। अब अगर ऐसा हुआ तो फिर BJP को लगता है हार तय है, क्योंकि अगर मोदी के नाम पे लोकसभा चुनाव में वोट नहीं पड़ा तो विधानसभा चुनाव में तो बिल्कुल नहीं पड़ेगा। और वैसे भी विधानसभा चुनाव में मोदी का ये पैंतरा फेल होता न लग रहा है, फेल होता रहा है। कर्नाटक में फेल हुआ बुरी तरह से, वहां उन्होंने अपने नाम पे वोट मांगा। हिमाचल में अपने नाम पे वोट मांगा, वहां बुरी तरह से फेल हुआ। तेलंगाना में वोट अपने नाम पे मांगा, वहां फेल हुआ। उसके बाद लोकसभा चुनाव में फेल हुआ। और अगर अब इन तीन विधानसभा चुनाव में भी मोदी ने अपने नाम पे वोट मांगा तो फिर तय है कि BJP का फेल होना लाजिम है। उसके अलावा जो अगला पॉइंट है वो अगला पॉइंट ये है कि जैसा उम्मीदवारों को वहां लगता है कि मोदी जी आएंगे तो उनका वही हाल होगा जो अभी लोकसभा के चुनाव में सांसदीय के उम्मीदवारों का हुआ था। जब लोग उनसे सवाल पूछ रहे थे कि ये बताइए आपने क्या किया या आप क्या करेंगे, जब वो कुछ कहते थे तो लोग कहते थे ये तो मोदी जी ने किया है, या मोदी जी कह रहे हैं कि मैं करूंगा, आप क्या करोगे। तो ये विधानसभा में के उम्मीदवारों को भी ये लग रहा है कि अगर हम लड़ेंगे और मोदी जी आएंगे तो हमसे भी लोग यही सवाल पूछेंगे कि भाई मोदी जी तो कह रहे हैं कि मेरे नाम पे वोट दो, जो करूंगा मैं करूंगा, तो आप क्या करोगे। जब ऐसे सवाल पूछे जाएंगे तो उनके पास कोई जवाब नहीं होगा। और दूसरी बात, जो पहला मैंने कहा था ना कि मुद्दे, राष्ट्रीय मुद्दों पे जो लड़ेंगे मोदी जी आएंगे, आपने ये जो मैंने विधानसभा चुनाव गिनाए थे, खास करके जहां BJP को हार मिली, हिमाचल, कर्नाटक, तेलंगाना, यहाँ भी मोदी जी का सबसे बड़ा फॉल्ट यही था कि यहाँ पर इन्होंने राष्ट्रीय मुद्दों पर चुनाव लड़ा और कांग्रेस ने बड़े स्ट्रेटेजिकली, खास करके कर्नाटक से ये पूरा बदलाव शुरू हुआ। राहुल गांधी ने भी वहाँ से चुनाव को, अपने चुनाव कैंपेन स्टाइल को बदला कि वहाँ लोकल इश्यूज को ज़्यादा उठाया, राष्ट्रीय मुद्दों को नहीं उठाया। अब मोदी जी राष्ट्रीय मुद्दे उठाएंगे तो वही खामियाजा भुगतना पड़ेगा। और दूसरी बात, सबसे बड़ी बात है कि देखिए, विधानसभा स्थानीय मुद्दों पर लड़ा जाता है, ये मैं पहले भी कह चुका हूँ, आपको भी मालूम है कि उसका एग्जाम्पल ये इतने सारे स्टेट हैं कि स्थानीय मुद्दों पर चुनाव लड़े जाएंगे तो फिर मोदी जी को मात मिलेगी, ये जाहिर सी बात है।
अब सवाल ये भी उठता है कि अगर modi जी को इस तरह के फीलर दिए जा रहे हैं कि उनको थोड़ा सा दूर रहना चाहिए विधानसभा चुनाव से, तो इसके क्या मायने हैं? इसके मायने ये है कि जो modi जी के लिए मना कर रहे हैं वही पार्टी इकाइयां योगी को चाहती हैं। वो चाहती हैं कि योगी आके प्रचार करें। उसकी दो वजह है। एक तो योगी मुख्यमंत्री हैं एक सूबे के, वो स्थानीय मुद्दों पर बात करेंगे, और दूसरा वो अपने राज्य की सरकार का एग्जाम्पल देते हैं, उनका इम्पैक्ट ज़्यादा होता है। और modi की जो भाषा है और ख़ास करके जो modi जिस तरह से बोलने लगे हैं और जो उनके आसपास जिस तरह का इस लोकसभा चुनाव के बाद विपक्ष ने गढ़ दिया है कि अपने आप को वो नॉन बायोलॉजिकल कहते हैं, वो हिंदू मुसलमानों की बात करते हैं, मंगलसूत्र की बात करते हैं, ये सारी चीज़ें और इमरजेंसी, जो इमरजेंसी का जो जिक्र कर दिया है, ये ज़्यादा नुकसानदेह साबित होने वाला है। क्योंकि जो मैंने कहा ना कि युवा जो इस देश का तय करता है किसकी सरकार आनी है किसकी नहीं है, उस युवा को 50 साल पहले हुई इमरजेंसी से कोई लेना देना नहीं है, वो नहीं चाहता इतनी पीछे जाना। लेकिन modi जी अब इसको छोड़ेंगे नहीं। तो ये सारी चीज़ों को देख के ये लग रहा है कि modi जी के साथ वही हो रहा है जो एक हर इंसान के साथ होता है कि एक पीक पे जाके डाउनफॉल आना तय है। modi जी ने अपना पीक छू लिया था 303 के साथ, अब modi जी का डाउनफॉल है। अब इस डाउनफॉल में उनके अपने ही उन्हें ज़्यादा तेज़ी से नीचे खींचने की कोशिश कर रहे हैं, ऐसा अब लगने लगा है। और जितना ज़्यादा ये लोग नीचे खींचेंगे, modi जी उतनी ही जल्दी नीचे जाएंगे। इसलिए मुझे लगा कि शायद modi जी ने कभी सपने में भी नहीं सोचा होगा कि एक दिन ऐसा भी उन्हें देखना पड़ेगा कि जब लोग कतराने लगेंगे कि modi जी चुनाव प्रचार के लिए ना आए। जो पिछले 23-24 साल से लगातार राजनीति में है, 2002 के बाद से 21-22 साल से, और कोई हार का मुंह नहीं देखा उन्होंने। आज ये हालत modi जी की होगी, ये ना modi जी ने सोचा होगा, ना उनके सलाहकारों ने सोचा होगा, इनफैक्ट ना उनकी गोदी मीडिया ने सोचा होगा कि ये भी वक्त आएगा। लेकिन वक्त बदलता है, सबका बदलता है, modi जी का भी बदल रहा है। दूसरी तरफ अगर आप राहुल गांधी को देखें, 20 साल उस शख्स ने क्या नहीं झेला। 20 साल में इसलिए कह रहा हूं कि दरअसल उनको मिलिंग करने की कोशिशें 2004 से ही शुरू हो गई थी, जब वो पहली बार सांसद बने थे। उसी दिन से उन पर परिवारवाद, born with the silver spoon, non serious politician, vocational politician, इस तरह की चीज़ें लगनी शुरू हो गई थी। और उसके बाद एक जो इमेज बनाई गई उनकी, वो हम सबको मालूम है। वो कहानी कई बार हम लोग दोहरा चुके हैं, पढ़ चुके हैं।
जो इतने बुरे वक्त के बाद आदमी जब कहते हैं ना वो घिस घिस के जो है ना कोयला घिस घिस के हीरा बन के ही उभरता है, अब वो उस हीरे के चमक का वक्त आ गया है, ऐसा इस देश की जनता संकेत दे रही है। और जो चमक रहा था अब उस दिए के बुझने का वक्त आ गया है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगा। पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा। नमस्कार।